होम बेकर्स के पास किसी किसी ओकेज़न पे बहुत सारे केक्स हो जाते हैं। न्यू ईयर हो, क्रिसमस हो या फिर वैलेंटाइन डे हो तो इस टाइप की आप डेकोरेशन ट्राई कर सकते हैं। न्यू ईयर के दिन anniversary बहुत ही स्पेशल लगता है, सबको याद रहेगा। और ये केक न्यू ईयर के दिन का ही है। तो कस्टमर को यहाँ पे हार्ट शेप वाली कोई design चाहिए थी क्योंकि anniversary के लिए केक था। तो मैं तो राउंड शेप में ही बनाई थी एंड और भी मेरे पास केक्स थे, तो इतना टाइम नहीं था कि मैं इसे कट करके सेट करूँ एंड हार्ट शेप दूँ। तो मैं सोची सिंपल ही केक को रखना है तो क्यों ना इस पर हार्ट वाली design बना दी जाए। तो यहाँ पे चॉकलेट क्रीम जो है वो बस उसमें ब्राउन कलर ऐड किया हुआ है, उस कलर से मैं केक को अच्छे से क्रम कोट करके रख दी थी एंड then after फिर नॉर्मल क्रीम लगा के उसे स्मूथ कर लूँगी। बहुत ज़्यादा फिनिशिंग देने में भी टाइम लगती है, तो आप जानते हैं मैं हमेशा बताई हूँ कि मैं यहाँ पे केक कॉम्ब का यूज़ करती हूँ। इससे क्या होता है, जो साइड्स के एरिया हैं उसे फिनिशिंग देने की काफ़ी सारी टाइमिंग बच जाती है। अगर आप बिगनर हैं या फिर आप home baker new new start किए हैं तो आप ये वाली ट्रिक ज़रूर अप्लाई कीजिएगा केक कॉम्ब का यूज़ करके या सिलिकॉन ब्रश यूज़ करके ये डैब डैब करके पैलेट नाइफ, तो इससे टेक्सचर लुक हल्का सा आ जाता है और केक है बहुत ही जल्दी सुंदर हो जाएगा। उसके बाद मैं एक टूथपिक ली हूँ, टूथपिक से मैं हार्ट वाली मार्किंग कर रही हूँ। अगर आपको आपकी ड्राइंग अच्छी नहीं है या फिर आपको डर है कि आपका ये शेप गड़बड़ हो जाएगा जिससे आपकी केक की डेकोरेशन ख़राब हो जाएगी, तो आप यहाँ पे नॉर्मल पेपर कटिंग कर लें और पेपर को इस पर पेस्ट कर दें, क्योंकि जब आप design बनाएंगे तो वो ऑलरेडी यहाँ पे वो एरिया छुप जाएगा। तो पेपर को कटिंग करके उस साइज़ का जस्ट केक मोल्ड लें, आप उससे मार्किंग कर लें एक पेपर पे और उसमें कितने शेप का आपको हार्ट बनाना है वो पेपर रख के फिर साइड में टूथपिक से या फिर नॉर्मल पाइपिंग बैग से आप एक मार्किंग दे दें या फिर एक लाइन खींच दें। इससे क्या होगा कि आपका जो हार्ट शेप है वो अच्छे से हो जाएगा, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि इस शेप के चलते केक की जो design है, डेकोरेशन है, अगर हार्ट आप तिरछा बना देंगे या ख़राब हो जाएगा तो वो देखने में खूबसूरत नहीं लगता है। तो यहाँ पे शेप बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे टूथपिक से मार्किंग कर दी हूँ और छोटा वाला स्टार नोज़ल ली हूँ, जिससे कि मैं जो हार्ट वाली मार्किंग की थी उस पर ये रोजेट वाली फ्लावर बना दी हूँ रेड कलर से। ये दूर से मैं वीडियो बना रही हूँ तो थोड़ा लाइट शेड में आ रहा है, अदरवाइज़ ये डार्कर शेड में ही था एंड पावर कट भी हो गई थी, तो मैं इमरजेंसी लाइट जला के ही ये वीडियो बना रही थी। तो थोड़ा सा ना लाइट के चलते ये कलर चेंज आया है। और ये देखिए मुझे तुरंत तुरंत करके बहुत सारे ऑर्डर्स देने थे, तो ये मेरा केक हो गया है बिल्कुल इजी तरीके से रेडी। तो आप ये वाली ट्रिक अप्लाई करके इस तरीके से केक डेकोरेशन ज़रूर कीजिएगा जब भी आपको हार्ट शेप बनानी हो, चाहे वो छोटी हार्ट हो या फिर बड़ी, आपकी जो हार्ट है वो प्रॉपर वे में बन जाएगी। उसके बाद जो गोल्डन वाले फ्लेक्स होते हैं वो मैं लगा दे रही हूँ जहाँ जहाँ पे मुझे फिनिशिंग की इशू लग रही थी। हैप्पी anniversary का टैग लगा दी, गोल्डन वाले स्प्रिंकलर्स तो डाल ही दूँ ही। तो हमारा केक हो गया है रेडी बहुत ही ईजी सिंपल तरीके से और हार्ट प्रॉपर बन के।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो पसंद आई होगी, ये सिंपल सी केक डेकोरेशन पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डेली न्यू केक design देखने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए cake regarding tips and tricks भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, पसंद आई हो तो like share subscribe. Thank you so much for watching, bye.